हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? बच्चों, मैं सुमन मैम। बच्चों, आज हम लोग काव्य खंड का दूसरा चैप्टर दोहे, जिसको रहीम जी ने लिखा है, रहीम दास जी ने लिखा है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो आप लोग अपनी टेक्स्ट बुक निकाल लेना और देख लेना। बच्चों, इस वीडियो में पहले बहुत डिस्क्रिप्टिव वीडियो गया है और इसमें मैं थोड़ा सा सिर्फ आपका रिवीजन करवाने के लिए मैं आपको ये वीडियो बना रही हूँ बच्चों। और इसके साथ जो क्वेश्चन आंसर मैं पीडीएफ भेजूंगी एक्स्ट्रा, वो उसको आपको लर्न बाय हार्ट करना है और इसमें जो अतिरिक्त प्रश्न है अभ्यास का, वही लिख करके आपको गूगल क्लासरूम पे सबमिट करना है। तो बच्चों, दोहे देख लीजिए। रहीम दास जी ने, रहीम दास जी ने बच्चों इसमें ग्यारह दोहे लिखे हुए हैं, ग्यारह। और उस ग्यारह दोहे में दो लाइन का दोहा, लेकिन उसमें उन्होंने गागर में सागर भर दिया है, अर्थ से भरा पड़ा हुआ है। पहला दोहा बच्चों है उन्होंने कि रहीम दास जी के बारे में आप लोगों को पता है, जो जीवन परिचय है उसके पहले उसका टेक्स्ट बुक में उसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। उन्होंने हर दोहे में बच्चों मानव जीवन के लिए उपयोगी सभी बातों का बड़ा ही मार्मिक वर्णन किया है। पहला दोहा है, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना मिले, मिले गांठ पड़ जाए। उन्होंने बेटा अपने पहले दोहे के माध्यम से प्रेम संबंधों को कभी ना तोड़ने की प्रेरणा दी है कि एक बार बच्चों जब वो प्रेम रूप की धागों को झटके से नहीं तोड़ देना चाहिए। अगर इसमें एक बार गांठ पड़ जाती है तो फिर नहीं जुड़ता है, अगर जुड़ता भी है तो उसमें गांठ पड़ जाती है। अर्थात प्रेम संबंध कठिनाई से बनते हैं, जब एक बार बन जाते हैं तो उसे यत्नपूर्वक हमें बनाए रखना चाहिए। प्रेम संबंधों के टूट जाने पे उनमें पहले जैसा स्नेह नहीं रहता है। दूसरा दोहा है बच्चों, रहीमन निज मन की बिथा मन ही राखो गोय, सुनी अठिलई हैं लोग सब बाट न लई हैं कोई। दूसरे दोहे में बच्चों अपने मन की पीड़ा को मन में ही छिपाकर रखने की प्रेरणा दी है कि इंसान को अपना दुख सबसे बयान करते नहीं फिरते रहना चाहिए, क्योंकि लोग क्या करते हैं बच्चों, दूसरे के दुखों को सुन करके हंसी उसका बनाते हैं, उसका मजाक बनाते हैं, इसीलिए मजाक उड़ाते हैं। इसीलिए उन्होंने कहा है कि उनके दुख में सहयोग नहीं देना चाहते हैं, इसीलिए मनुष्य को अपनी पीड़ा अपने मन में ही छुपा कर रखनी चाहिए, ऐसा उन्होंने उपदेश दिया है। तीसरा दोहा बच्चों, एक साधे सब सदय सब साधे सब जाए, रहीमन मूलय सींच बो फूले फले अघाय। तीसरे दोहे में बताया गया कि एक परमात्मा का ध्यान करने से अन्य सब कार्य भी पूर्ण रूप से संपन्न हो जाते हैं। एक ईश्वर, ईश्वर तो एक ही है बच्चों, हम उसको अनेकों ढंग से पूछते हैं, लेकिन जिसको हम मानते हैं, जिसमें हमारी श्रद्धा है, तो हमें एक ही ईश्वर की साधना करनी चाहिए। बेटा, इसमें उन्होंने ये बताया है कि एक परमात्मा को पा लेने से सब सांसारिक उपलब्धियाँ खुद ही मिल जाती हैं। यदि परमात्मा की भक्ति न की और अन्य सांसारिक वस्तुओं को पा लिया तो वे सब उपलब्धियाँ परमात्मा के अभाव में कुछ काम नहीं आती हैं। रहीमदास जी कहते हैं, रहीमन मूल ही सींचबो। मूल ही मतलब मूड़ बेटा, यदि वृक्ष को मूड़ अर्थात जड़ से सींचा जाए तो वृक्ष पर फल फूल भरपूर मात्रा में आते हैं। इससे फलों को खाने वाले और फूलों का रस लेने वाले भौरे आदि भी तृप्त हो जाते हैं। कहने का मतलब क्या है कि एक परमात्मा को का आप ध्यान करिए, आपको दुनिया में हर चीज मिल जाएगा। बेटा चौथा दोहा है, चित्रकूट में रम रहे रहीमद अवध नरेश, जापर विपदा पड़त है सो आवत इस देश। चौथे दोहे में चित्रकूट को शांतिमय और सुख निवारक स्थान बताया गया है। बेटा रहीमदास जी कहते हैं कि यह चित्रकूट अत्यंत ही मनोरम और धार्मिक स्थान है, जिस पर मुसीबत आती है वही शांति पाने के लिए इस प्रदेश की ओर खींचा चला आता है। अयोध्या के राजा राम पर मुसीबत पड़ी है तो उन्हें राजपाट छोड़कर वनों में जाना पड़ा, तो वे चित्रकूट चले आए, उनका मन यहाँ रम गया है। पांचवा दोहा है बेटा, दीर्घ दोहा अरथ के आखर थोरे आही, ज्यो रहीम नटकुंडली सिमटी कूदी चढ़ी जाहे। पांचवा दोहा बेटा, पांचवें दोहे के अनुसार थोड़े से अक्षरों में गहरा अर्थ छिपा होता है कि दो लाइन का दोहा लेकिन गागर में सागर भर दिया है, उसका मतलब ये है। इस दोहे में बेटा रहीम दास जी कहते हैं कि दोहा छंद ऐसा है जिसमें अक्षर तो थोड़े होते हैं किंतु उसमें बहुत गहरा और दीर्घ अर्थ छिपा रहता है। जिस प्रकार कोई कुशल बाजीगर ज्यो रहीम नट कुंडली सिमटी कुदी चढ़ी जाहे, अपने शरीर को सिकोड़कर तंग मुंह वाली कुंडली के बीच में से कुशलतापूर्वक निकल जाता है, उसी प्रकार कुशल दोहाकार दोहे के सीमित से शब्दों से बहुत बड़ी और गहरी बात कह जाता है। बच्चों छठा दोहा है, धनि रहीम जल पंख को लघु जी पियत अघाय, उदधि बड़ाई कौन है जगत पियासो जाए। छठे दोहे में बेटा जिसकी जहां प्यास बुझती है वही उसके लिए सागर के समान होता है। रहीमदास जी कहते हैं सरोवर या कीचड़ वाला जल धन्य है जिसको पीकर छोटे से छोटा जीव भी तृप्त हो जाता है, उसकी प्यास बुझ जाती है। सागर की कोई प्रशंसा नहीं करता क्योंकि सागर संसार वहां जाकर प्यासा ही लौट आता है बेटा, क्योंकि उसका पानी खारा होता है। सागर कितना बड़ा है और सरोवर कितना छोटा होता है। तो बेटा बड़कपन कह बताना चाहते हैं रहीमदास जी कि बड़कपन उसी का माना जाता है जिससे दूसरों का लाभ हो। मनुष्य के जीवन की सार्थकता दूसरों की भलाई के कारण है। यदि अधिक धनवान होने पर भी वह किसी का भला नहीं कर सकते तो उनका धनवान होना व्यर्थ है।
बच्चों, सातवां दोहा है, नाद रीझ तन देत मृग, नरधन हेत समेत, ते रहीम पशु से अधिक रीझव कछु न देत। सातवें दोहे में बेटा ये बताया है रहीमदास जी कि जो लोग प्रसन्न होने पर भी कुछ दान नहीं करते, वे पशु से भी गए गुजरे होते हैं। उन्होंने बताया है बच्चों कि संगीत की नाद मतलब बच्चों ध्वनि, रीझी मतलब मोहित, कि संगीत की मधुर ध्वनि से प्रभावित होकर मृग, देखो मृग आया, मृग मतलब हिरण, अपनी प्राण तक न्यौछावर कर देता है। उसी प्रकार किसी की कला पर मोहित होकर मनुष्य उस पर प्रेम सहित धन अर्पित कर देता है, परंतु वे मनुष्य ते रहीम पशु से अधिक रीझव कछु न देत। उन्होंने कहा है कि कि वे मनुष्य तो पशु से भी अधिक जड़ है जो किसी पर रीझ कर मतलब खुश होकर भी उसे कुछ देते नहीं हैं, उसकी सहायता नहीं करते हैं। बच्चों, आठवां दोहा, बिगड़ी बात बने नहीं लाख करो किन कोय, रहीमन फाटे दूध को मथे न माखन होए। आठवें दोहे में बेटा बिगड़ी हुई बात लाख संवारने पे भी नहीं बनती है, इसीलिए मनुष्य कहता है कि मुंह से फटाफट शब्द नहीं निकाल देने चाहिए। कोई कितना भी प्रयत्न कर ले बट बच्चों, परंतु बिगड़ी बात कभी बनती नहीं है। रहीमदास जी कहते हैं कि जैसे फटे हुए दूध को कितने भी मथा जाए परंतु उनमें से मक्खन नहीं निकाला जा सकता। बच्चों, मक्खन बनाने के लिए हमें उस दूध को दही डाल करके उसको रखना पड़ता है, तब जाके उसमें से मक्खन निकलता है। अगर दूध कहीं किसी तरह से फट गया और आपने सोचा कि चलो इसका हम मक्खन बना ले, तो मक्खन उसमें से निकल, निकलता नहीं है। इसीलिए यह प्रयास करना चाहिए कि बात बिगड़ने न पाए, उसे तुरंत संवारने का प्रयास करना चाहिए, वरना दुष्परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए। नौवां दोहा है, रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए डारी, जहाँ काम आवे सुई कहाँ करे तरवारी। इसमें बेटा नौवें दोहे में बड़ों के प्रभाव के सामने छोटों की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। कितने लोग होते हैं ना, जो बड़े लोग होते हैं उनका लोग सम्मान करते हैं, छोटों को छोटों की उपेक्षा कर देते हैं। लेकिन रहीमदास जी ने कहा है कि इंसान को ऐसा नहीं करना चाहिए। उन्होंने कहा कि बड़े लोगों को देखकर अर्थात उनके साथ संबंध स्थापित करने पे छोटों लोगों का साथ नहीं छोड़ देना। लघु न दीजिए डार, लघु मतलब छोटे लोग, उनको डारी मतलब छोड़ नहीं देना चाहिए, क्योंकि जहाँ काम आवे सुई कहाँ करे तलवार, जहाँ सुई काम आती है वहाँ तलवार भी कुछ नहीं कर सकती। अर्थात प्रत्येक मनुष्य का अपना महत्व होता है, समय आने पे सभी उपयोगी सिद्ध होते हैं। कवि ने तलवार और सुई के उदाहरण द्वारा यह बताने का प्रयास किया है। दसवां दोहा है बच्चों, रहीमन निज संपत बिना कोऊ न विपत सहाय, बिनु पानी ज्यो जलज को न ही रबि सके बचाए। बेटा दसवें दोहे में विपत्ति के समय अपनी पूंजी ही सहायक होती है। रहीमदास जी कहते हैं कि अपनी संपत्ति के अलावा मुसीबत में कोई सहायता नहीं, सहायक सिद्ध नहीं होता है। अर्थात संकट के समय अपना ही धन काम होता है, काम आता है।
जैसे <clears throat> पानी के बिना कमल को सूर्य भी नहीं, बिनु पानी ज्यों जलज को, कि पानी के बिना कमल को सूर्य भी नहीं बचा सकता, न ही रवि सके बचाए। यद्यपि सूर्य जो है बेटा वो कमल का पोषण करता है, तथापि पानी नहीं होता तो कमल सूख जाता। उसी प्रकार मनुष्य को बाहरी सहायता कितनी भी क्यों न मिले, किंतु उसकी जो अपनी बचाई हुई संपत्ति है बेटा, उसकी अपना ही संपत्ति काम आता है। बाहरी वाला सहायता करेगा तो कितना, थोड़ा बहुत देगा, लेकिन अपने पास बचा करके रखा हुआ धन ही काम आता है। बच्चों इसमें इलेवेंथ दोहा है, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। ग्यारहवें दोहे में बेटा पानी, चमक और सम्मान, इन तीनों का जीवन में महत्व बताया गया है। बेटा रहीम दास जी कहते हैं कि पानी का महत्व है, उसे हमें बनाए रखना चाहिए। यदि पानी समाप्त हो जाए तो मोती का कोई महत्व नहीं रहता है, न मनुष्य का और न आटे का। अर्थात चमक के बिना मोती बेकार है बच्चों। पानी अर्थात सम्मान के बिना मनुष्य का जीवन व्यर्थ है और जल के बिना रोटी नहीं बन सकती है, इसीलिए चून मतलब आटा बेकार हो जाता है। पानी का यहाँ बच्चों तीन अर्थ बताया गया है। तीन अर्थ वो क्या क्या है? पानी, चमक और सम्मान। पानी मतलब आटे से, चमक मतलब मोती से, सम्मान मतलब इज्जत से। ये ग्यारह दोहे हैं बच्चों, जिसका मैंने आपको अर्थ फिर से बता दिया। इसके आप पाठ्य पुस्तक के प्रश्न सभी लर्न बाय हार्ट करिएगा। जो मैं प्रश्न भेज रही हूँ ये भी आपको लर्न बाय हार्ट करना है, और इसमें जो ये अतिरिक्त प्रश्न है यही सिर्फ आप लोगों को लिख करके गूगल क्लासरूम पे वीडियो, अरे आपको नोटबुक सबमिट करना है। आशा करती हूँ बच्चों आप लोगों को समझ में आ गया होगा। लाइव सेशन में आपका कोई भी डाउट रहेगा उसे मैं क्लियर कर दूंगी। धन्यवाद।